दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आईसी की counting कैसे करते हैं। तो देखिए, इसमें मैं एक बोर्ड लाया हूँ जिसमें मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो देखिए, इसमें एक जो आईसी है जो कि ये दोनों तरफ पिन है इसका, उसके बाद एक आईसी है जिसके चारों तरफ पिन है और एक आईसी जो होती है ये देखिए जिसका एक तरफ पिन होती है। तो ये सारे पिन का counting कैसे करते हैं वो समझेंगे। तो बहुत दोस्त कंफ्यूज होते हैं कि आईसी की पिन नंबर एक कौन सा होता है और लास्ट कौन सा होता है, तो उनको ये पता नहीं होता है। तो दोस्तों, जब हम आईसी की पिन counting करते हैं तो देखिए जैसे कि ये आईसी है, तो कभी भी याद रखिएगा, देखिए ये चौवालीस चालीस का आईसी है, तो आईसी में एक तो निशान बना होता है डॉट का। तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए इसमें ये डॉट बना हुआ है, ये डॉट। तो जिस आईसी में डॉट बना होता है वो डॉट के सामने वाला एक नंबर होता है। तो जैसे कि देखिए यहाँ पे ये डॉट बना हुआ है इस आईसी में, यहाँ पे ध्यान देंगे तो डॉट बना हुआ है, तो यानी कि ये आईसी एक नंबर पिन है। लेकिन बहुत लोग ये भी ऐसा भी कंफ्यूज होते हैं कि अगर फर्स्ट इसको माने तो इस लाइन में लास्ट ये पिन होगा। तो अब बात आती है कि ये लास्ट है तो अब इधर वाला पिन किधर से counting करें, फिर इधर से ही शुरू करें या फिर इधर से शुरू करें। तो कभी भी एक बात याद रखिएगा कि कोई भी आईसी हो, चाहे वो आठ पिन की आईसी हो, चौदह पिन की आईसी हो, सोलह पिन की आईसी हो या तीस पिन की आईसी हो, अट्ठाईस पिन की आईसी हो, जो भी आईसी हो, दोनों तरफ जिसका पिन है उसका तरीका एक ही रहेगा काउंट करने का। जो ध्यान से देखिएगा, समझ में आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो ये डॉट वाले के सामने जैसे ये फर्स्ट हो गया, तो ऐसे गिनती करते हुए आएंगे जितनी भी इनकी आईसी हो यहाँ तक। उसके बाद फिर यहाँ से गिनती करते हुए यहाँ तक जाएंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि ये डॉट वाला फर्स्ट हो गया और इधर इसके डॉट के सामने वाला इधर वाला लास्ट हो गया। तो इस तरीके से गिनती करते आना है और फिर इधर से ऐसे गिनती करते हुए यहाँ लास्ट हो जाएगा। तो जिस आईसी के दोनों तरफ पिन होता है उसको इस तरीके से counting किया जाएगा और डॉट वाला फर्स्ट मानेंगे। अब ये चारों तरफ जो पिन होता है उसको कैसे counting करना है, तो देखिए ध्यान से, यहाँ भी एक डॉट है, तो ये डॉट वाला जो है वो एक नंबर होगा। तो यहाँ से एक नंबर शुरू करेंगे और इस तरीके से गिनती करते हुए आएंगे यहाँ तक। उसके बाद फिर ऐसे गिनती करते हुए आएंगे, फिर यहाँ से ऐसे गिनती करते हुए आएंगे और फिर यहाँ से ऐसे गिनती करते हुए आएंगे। तो यानी कि इधर वाला लास्ट हो गया और इधर वाला फर्स्ट हो गया। तो ये डॉट के सामने यहाँ वाला फर्स्ट होगा और यहाँ वाला लास्ट होगा। अब ऐसे नहीं पकड़ लीजिएगा और कहिएगा कि कौन सा, तो ये लेफ्ट की तरफ कभी नहीं जाना है। कोई भी आईसी हो, आईसी पिन की counting जब करते हैं तो लेफ्ट से राइट की तरफ counting करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो आप ऐसे पकड़ लेंगे तो ये इधर जाना क्या हुआ, राइट के तरफ से लेफ्ट जा रहे हैं, तो ऐसे उल्टी गिनती हो जाएगी। तो इसको जब भी counting करेंगे तो लेफ़्ट से राइट की तरफ counting करेंगे। तो ये फर्स्ट हो गया और ऐसे गिनती करते हुए आएंगे और यहाँ लास्ट हो जाएगा। अब वैसे ही एक आईसी और मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये आईसी, अब इस आईसी में कोई पहचान नहीं है कि फर्स्ट किधर से करें और लास्ट किधर से करें, तो ये सिर्फ एक तरफ इसमें पिन है, ठीक है। तो एक तरफ पिन रहेगा, उस आईसी की counting कैसे करेंगे, तो यहाँ पे डॉट भी नहीं है, लेकिन याद रखिए कि लेफ़्ट से राइट के तरफ गिनती करें, counting करेंगे। तो लेफ़्ट से राइट के तरफ counting करेंगे तो इस आईसी का ये फर्स्ट नंबर पिन होगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ये लास्ट है चौदह नंबर पिन। तो इस तरीके से लेफ़्ट से राइट के तरफ गिनती की जाती है। तो बहुत से आईसी में डॉट नहीं होता है, जैसे कि ये चौवालीस चालीस की आईसी है, इस पर डॉट नहीं है, ठीक है ना। बहुत सी आईसी में यहाँ डॉट बना रहेगा, इसमें डॉट नहीं है, तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है। डॉट हो या ना हो, लेफ़्ट से राइट की तरफ counting करना है। इस वीडियो में हमारा समझाने का मकसद यही था कि आईसी की पिन counting करते हैं और कैसे करते हैं, फर्स्ट नंबर कौन सा होता है। तो दोस्तों ये वीडियो में मैंने यही समझाने की कोशिश की है कि आईसी का पिन नंबर एक कौन सा होता है, आईसी की पिन की counting कैसे करते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग ये वीडियो समझ गए होंगे। ऐसे ही वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ज़रूर दबा लें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.